तो चलिए शुरू करते हैं दोस्तों। यहाँ पर मैंने एक कढ़ाई में पानी ले लिया है। पानी मैंने सफिशिएंट अमाउंट में लिया है, मीन्स एक से दो ग्लास लिया हुआ है और नमक लिया हुआ है स्वादानुसार दोस्तों, और थोड़ा सा हम यहाँ पर रिफाइंड ऑयल यूज़ कर रहे हैं। इसके बाद में इसे अच्छे से गर्म करेंगे। ये देखिए पानी अच्छे से गर्म हो गया है। अभी हम एक कप सूजी ले रहे हैं और सूजी को बिल्कुल धीरे धीरे करके डालना है, ऐसे बिल्कुल ऐसे ऐसे करके, ताकि हमारी सूजी अच्छे से फूल जाए और लम्स ना पड़े। जितना आप ऐसे धीरे धीरे करके डालेंगे उतनी सूजी हमारी अच्छे से फूलेगी और इसमें लम्स नहीं पड़ेंगे। तो धीरे धीरे करके मिलाते हुए पानी में हम यहाँ पर एक कप सूजी का इस्तेमाल कर रहे हैं दोस्तों। मेज़रमेंट का बहुत ध्यान रखिएगा क्योंकि मेज़रमेंट बहुत ज़रूरी होता है किसी भी रेसिपी के लिए। तो यहाँ पर मैंने लिया हुआ है और जैसे एक कप यहाँ पर मैंने सूजी लिया हुआ है, उसका जस्ट हाफ मतलब आपको राइस फ्लोर यानी कि चावल का आटा लिया है। जैसे पूरी सूजी डालने के बाद में दोस्तों हम एक थिक बैटर बना लेंगे। बिल्कुल हमें एक जैसे आटा होता है ना उस तरह का लगाना है, मुझे डो बनाना है, तो इस तरह से हम वैसे लगा लेते हैं। ये देखिए कितना थिक हो गया है। अभी इसी स्टेज में हम चावल का आटा ऐड करेंगे क्योंकि जितनी सूजी फूलनी थी वो फूल चुकी है हमारी। अभी हम चावल का आटा ऐड कर रहे हैं और चावल का आटा एक अच्छे से इसमें मिक्स करेंगे और इसे तब तक मतलब इसको अच्छे से तब तक मिक्स करेंगे जब तक कि ये हमारा एक बढ़िया सा जो बैट आटा होता है ना, जैसे रोटी का आटा हम लगाते हैं उस तरह का आटा नहीं लगा लेते, उस तरह से हमें इसे अच्छे से बनाना है। मतलब एक अच्छा सा हमें डो तैयार करना है इस पूरे चावल के आटे का और सूजी का दोस्तों। ये दोस्तों कितना अच्छा सा डो हमारा बनके तैयार हो गया है। अभी हम इस डो को, ये मैंने एक मशीन ली हुई है, ये एक गन के आकार की होती है। इसमें हम या तो हेड के साइड में इसे खोल सकते हैं और इसके बॉटम के साइड में भी हम इसे खोल सकते हैं। तो मैंने बॉटम वाला ढक्कन खोलना है और इसमें साँचे करीब ट्वेंटी फोर साँचे दिए होते हैं। तो जो सेफ वाला होता है, मीडियम साइज़ का जो होता है, वो हमने यहाँ पे सांचा लगाया हुआ है मीडियम साइज़ के आकार वाला, ये देखिए। और तो ये सांचा आप लगाइएगा और इस और इसके अंदर ये जो आप एक पॉइंट होता है उसको खींचते हुए आप इसे अच्छे से इसके अंदर जो हमारा डो है वो भर सकते हैं। ये देखिए इसे मैंने प्रेस किया, इस बटन को प्रेस करके ये मैंने इसका वायर अंदर की तरफ खींचा। अब यहाँ पर हम डो भरेंगे। तो यहाँ पर मैंने ये एक डो बनाया हुआ है और इसे हमने यहाँ पर मशीन के अंदर डाला है। अच्छे से प्रेस करके सारा डो इसके अंदर हम डालेंगे जितना इसमें आ सके। और इसके बाद में हम इसका सांचा लगाते हुए इसके जो बॉटम वाला जो ढक्कन है इसको बंद कर देंगे दोस्तों। और यहाँ पर मैंने कढ़ाई में एक काफ़ी गरम कढ़ाई रखी हुई है, उसमें मैंने रिफाइंड ऑयल यूज़ किया हुआ है। केवल रिफाइंड ऑयल ही यूज़ कीजिएगा क्योंकि बाकी अगर आप सरसों का तेल यूज़ करेंगे तो काफ़ी ज़्यादा स्मेल हो जाएगी। तो जैसे ये गर्म होगा इसमें मैंने यहाँ पर बड़े आराम से इस वाली मशीन से दोस्तों जो हमारी सेव होते हैं वो बहुत अच्छे से नमकीन बन जाती है, dalmoth बन जाती है। मैं अगर आपको इसको ख़रीदना हो तो मैं इसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी दोस्तों, जिससे आप आसानी से परचेज़ कर सकते हैं। इस तरह से हम यहाँ पर सेव बना के तैयार कर लेंगे दोस्तों। सेव हम दोनों तरफ़ सेक के निकाल लेंगे, बहुत ज़्यादा रेड नहीं करेंगे और बिल्कुल वाइट नहीं रखेंगे, हल्की सी कड़क होती है वैसे ही हम इसको निकाल लेते हैं दोस्तों। अभी मैंने यहाँ पर पोहा लिया हुआ है, ये जो मोटे दानों वाला पोहा होता है वो मैंने लिया हुआ है और इसे डालेंगे। मैंने करीब आधा कप लिया हुआ है। ये देखिए, अगर आप इसमें तेल का गर्म होना बहुत ज़रूरी है, जैसे ही तेल गर्म होगा वैसे ये फूल के ऊपर आ जाएगा दोस्तों और इसे छान के अच्छे से हम निकाल लेते हैं। पोहा निकालने के बाद में दोस्तों अब हमने यहाँ पर मूँगफली के दाने ऐड किए हुए हैं और मूंगफली के दानों को अच्छे से फ्राई करेंगे और जैसे ही ये अच्छे से फ्राई हो जाते हैं इन्हें निकाल के अलग कर लेंगे। आप जो कुछ भी डालना चाहते हैं इसमें अपनी नमकीन बनाने में वो सारे आप इसमें ऐड कर सकते हैं और जैसे कि आप कॉर्नफ्लेक्स डाल सकते हैं और जो भी आपका मन हो वो आप यहाँ पर ऐड कर सकते हैं। मैंने बहुत ही कम चीज़ों से ये नमकीन बनाई है ताकि ये बच्चों को बेहद पसंद आती है क्योंकि ये खट्टी मीठी नमकीन होती है दोस्तों। मूँगफली फ्राई करने के बाद में यहाँ पर मैंने करी पत्ता लिए हुए हैं और करी पत्ता को हमने कम ही तेल में बहुत ही अच्छे से फ्राई किया हुआ है। जैसे ये फ्राई हो जाते हैं इनको निकाल के अलग कर लेंगे दोस्तों। इसके बाद दोस्तों हम इसमें किशमिश ऐड करेंगे और किशमिश बहुत ही जल्दी फूल जाएगी दोस्तों और इसे जैसे ही फूल जाएगी इसे हम छान के अलग कर लेंगे। इसके बाद हम यहाँ पर दोस्तों थोड़ा सा काजू ऐड करेंगे इसमें। तो बस हल्का सा रंग चेंज हो, हल्का सा बिल्कुल जैसे वाइट है, वाइट से हल्का सा रेड हो, मतलब क्रीमी टेक्सचर हो, तुरंत इसे निकालेंगे। बहुत ज़्यादा लाल नहीं करेंगे और तुरंत इसे निकालेंगे। इस मैंने बस इतने ही ड्राई फ्रूट लिए हुए हैं। आप चाहें तो इसमें बादाम भी यूज़ कर सकते हैं, जो आपको ड्राई फ्रूट्स लेने का मन हो आप वहाँ पर यूज़ कर सकते हैं। चीज़ें मैंने अच्छे से निकाल ली हैं और इनको एक बाउल में हमने अच्छे से इसको निकाल लिया है। अब इसमें कुछ मसाले ऐड करते हैं। सबसे पहले मैंने यहाँ पर लाल मिर्च ली हुई है, मतलब कश्मीरी लाल मिर्च है। और इसके बाद दोस्तों यहाँ पर हम थोड़ा सा यहाँ पर काला नमक ऐड करेंगे। इसके बाद दोस्तों यहाँ पर थोड़ा सा हम चाट मसाला यूज़ करेंगे। इसके बाद दोस्तों थोड़ा सा हम यहाँ पर जो नमक होता है, नॉर्मल वाला नमक होता है, टाटा नमक, वो हम यूज़ करेंगे क्योंकि काला नमक का टेस्ट अलग होता है और जो नॉर्मल नमक होता है उसका अलग होता है। और यहाँ पर करीब एक बड़ा सा चम्मच मैंने यहाँ पर चीनी, पिसी हुई चीनी यूज़ की हुई है दोस्तों। और इन सब चीज़ों को बहुत अच्छे से मिक्स करेंगे। शुगर और नमक ये सब चीज़ें बैलेंस करती है। आप चाहें तो इसमें हल्दी भी यूज़ कर सकते हैं, हल्दी मैंने नहीं यूज़ की हुई है। तो इस तरह से सारे मसाले हम यहाँ पर अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ये हमारी खट्टी मीठी सी नमकीन दोस्तों तैयार हो जाएगी। दोस्तों अगर आपको ये मेरा वीडियो अच्छा लगा है सो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें ताकि मेरे नए वीडियो का नोटिफिकेशन मिल सके। Thank you so much दोस्तों फॉर वॉचिंग my videos.